Hey guys, welcome back to Shalini classes. First of all, good evening to everyone. कैसे हैं मेरे फ्रेंड्स? मुझे उम्मीद है आप अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और पढ़ाई अच्छे से कर रहे होंगे। मैं आप लोगों के लिए कितनी अच्छी से सोचती हूँ कि आप ऐसे ऐसे होंगे और ऐसा कर रहे होंगे। आज की जो क्लास होने वाली है काफ़ी बढ़िया होगी। वैसे क्लास तो मेरी सभी बढ़िया रहती है फ़िलहाल के लिए। आज जो ये मैं यहाँ पढ़ाने वाली हूँ ये संस्कृत का आपका चैप्टर पाँचवा है जो मैं स्टार्ट करने चल रही हूँ। चार चैप्टर मैंने आपको कवर अप करा दिया। नवंबर का ये एंडिंग महीना है, आप देख रहे हैं हम लोग लगभग पाँच में पहुँच चुके हैं। अब इसके बाद भी जो चीज़ें हैं आपकी, अब ये कहिएगा कि आप संस्कृत में आपको ऐसे ऐसे सेक्शंस पढ़ने को मिलेंगे जो आपको अब दिक्कत क्रिएट करेंगे। अभी तक आपने जितना पढ़ा है वो इजी था, हम याद कर लिए और बहुत सारी चीज़ें को ध्यान में रख लिए, बहुत सारी चीज़ें हमने पहले पढ़ी हुई हैं, पढ़ा तो इसको भी है, ऐसा नहीं है कि हमने एट तक इसको नहीं पढ़ा है, हमने एट तक संस्कृत है, हमने एट तक पढ़ा है, लेकिन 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 अब इस पर थोड़ा और ज़्यादा वर्क करना है क्योंकि इसका जो लेवल है वो थोड़ा सा इंक्रीज़ किया गया है। इस वजह से आपको ये जो संस्कृत है ये आपको deled 1st semester में और डीएलएड आपके ये थर्ड सेमेस्टर में फिर मिलेगी, दो सेमेस्टर में मिलेगी, दो सेमेस्टर में इंग्लिश है, दो सेमेस्टर में संस्कृत है। तो आपको एक सेमेस्टर में इसमें आपको देखना है और आपको थर्ड में देखना है, ठीक है। तो ये एक बात थी जो मैंने आपको बताई आज इस क्लास में कि क्या करना है। अब आइए स्टार्ट करते हैं, इस चैप्टर को देखते हैं कि क्या पढ़ना है। आज जो हम पढ़ेंगे वो धातु रूप पढ़ेंगे कि धातु रूप क्या होता है, कितने प्रकार का होता है, क्या-क्या उदाहरण आते हैं, इनके बारे में फुल डिटेल में डिस्कस करेंगे। आप सभी Shaliniclasses के साथ बने हुए हैं, मैं हूँ शालिनी और आपके साथ शेयर करती हूँ deled 1st semester 2022 की नई बैच मैंने चलाई हुई है और सारे सब्जेक्ट की क्लास मैंने आपको स्टार्ट कर दी। आठ सब्जेक्ट टोटल है, मैंने आठों की प्लेलिस्ट बनाई है। आप देख सकते हैं कि मैंने सब कुछ आपको अच्छे से अपडेट किया है, पढ़ाया है। बहुत सारी नोट्स भी टेलीग्राम पर दी हुई है, बेस्ट ग्रुप में भी बहुत कुछ दिया हुआ है। यहाँ पर डेली क्लासेस आपकी हो रही है। डेली क्लास आपकी चार पी एम पर और पाँच पी एम पर हो रही है। लाइव भी मैं बहुत सारी क्लासेस में आती हूँ, टेस्ट भी मैंने बहुत सारे लिए हैं। तो बहुत कुछ मैंने आपके लिए अभी तक की टाइम इंटरवल में काफ़ी कुछ करवाया है। आपका एग्ज़ाम मार्च के आसपास में होगा, मार्च एंड तक भी हो सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आराम से हर एक चीज़ को देखेंगे, समझेंगे, प्रयास करेंगे, खूब अच्छे से लिखेंगे, नोट्स प्रॉपर बना कर रखेंगे क्योंकि ये नोट्स आपको टेट में तैयारी करते वक्त काम भी आएगी, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल करेगा। इस बात को आपको ध्यान रखना है। क्लियर? अब आइए स्टार्ट करते हैं फिर आज की इस क्लास को। जिन्होंने क्लास को अभी तक नहीं लाइक किया है लाइक कर दे सारे फ्रेंड्स। जो पहली बार आ रहा है बिना हिचकिचाए, बिना किसी डर के, प्लीज़ चैनल को पहले तो सब्सक्राइब तो करके देखिए, आप टेलीग्राम पर जुड़ के तो देखिए। आपको नहीं बेनिफिट होगा तो आप बताइएगा, आपको ज़रूर बेनिफिट होगा, आपके लिए यूज़फुल होगा। टेलीग्राम का लिंक आपको हर एक वीडियो के कमेंट बॉक्स में मेंशन करके मिलेगा, वहाँ से आपको बहुत जानकारियाँ, बहुत सारे पोल के क्वेश्चंस, काफ़ी कुछ इंपॉर्टेंट है जो आपको वहाँ ज़रूर मिलेगा। तो उसके लिए आपको ज़रूर से ज़रूर टेलीग्राम को ज्वाइन करना होगा। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को विदाउट एनी फर्दर डिले। देखते हैं क्या है यहाँ पर। आइए, देखिए ये है चैप्टर फिफ्थ, फोर्थ तक आप रिवीजन कर लेना, ठीक है। हिंदी और कहते हैं कि संस्कृत का ज़्यादा बड़ा सिलेबस नहीं है, इसीलिए आराम से करेंगे। बारह तेरह क्लास आई थिंक हो चुकी है, तो आराम से देखेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए क्या है, क्लियर दिख रहा है सबको? होपफुली प्रॉपर दिख रहा होगा। आइए देखिए, संस्कृत धातु रूप। संस्कृत में जो धातु रूप वगैरह होते हैं, जो हमने पहले पढ़ के थोड़ा याद भी किए थे, वो हमें आज जानना है फिर से। होता क्या है आपको देखिए, यहाँ पर एक एक चीज़ को पढ़ना है बारीकी के साथ। संस्कृत व्याकरण में हिंदी व्याकरण जैसे होता है, हिंदी ग्रामर, वैसे संस्कृत व्याकरण भी होता है। संस्कृत व्याकरण में क्रियाओं के मूल रूप को धातु कहते हैं। आपको अक्सर हमारे साथ ऐसा ही होता है, मैंने देखा कि जब भी मैं आपको पढ़ाती हूँ तो चाहे वो हेडिंग हो चाहे वो पैराग्राफ हो, जैसे उसमें एक क्वेश्चन दिखता है, मैं आपको उस चीज़ तुरंत बताती हूँ कि ये प्रश्न बन जाएगा। और देखिए जैसे ही मैंने शुरुआत की, आपको एक प्रश्न बनेगा, धातु रूप किसको कहते हैं, धातु किसे कहते हैं, धातु की परिभाषा बताइए, धातु क्या होता है, धातु से आप क्या समझते हैं, धातु पर अपनी टिप्पणी करिए। एक क्वेश्चन तीन चार तरीके से आपको पूछ सकता है in a simplest way. Clear? तो एक छोटा सा प्रश्न है, पहला ही बन जाएगा कि धातु रूप किसको कहते हैं। तो आप ये लिखेंगे बहुत ही सिंपल वर्डिंग में कि क्रियाओं के मूल रूप को धातु रूप कहते हैं। जो क्रियाएं होती हैं उनका जो मूल रूप होता है, मूल रूप का मतलब वो जिससे बनती हैं, जिन जिन क्रियाओं जिन मूल रूप से वो बनती हैं उनके साथ सहायक क्रिया जाके लग जाती है तब जाके वो धातु बन जाते हैं। तो वही मूल रूप को हम धातु रूप कहते हैं, धातु कहते हैं। धातु ही संस्कृत शब्द के निर्माण का मूल तत्व है। जो ये संस्कृत के इतने सारे शब्द बने हुए हैं, इनका जो निर्माण हुआ है उसका मेन जो एलिमेंट है, मेन जो तत्व है वो धातु ही है। इन्हीं धातुओं की मदद से सब सारे संस्कृत के शब्द बनाए जाते हैं। धातु के साथ उपसर्ग को लगाते हैं तब बनता है, धातु के साथ प्रत्यय को मिलाते हैं तब बनता है, और समासिक क्रियाओं के द्वारा संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया आदि में भी हम इनको लगाकर हम ऐसे ऐसे शब्दों को बनाते हैं। क्लियर? तो मैं आपसे एक सिंपल सा प्रश्न पूछूंगी, आइए देखते हैं फिर क्या है। धातु शब्द स्वयं में धा में तीन प्रत्यय जोड़ने से बना हुआ है। ये आपको एक ऑब्जेक्टिव प्रश्न और बनेगा कि धातु में कौन सा प्रत्यय है, तो धातु में तीन प्रत्यय से जाकर मिला गया है, मिलाया गया है, तब जाके ये धातु शब्द बना है। एक प्रश्न और बनेगा आपको, एक प्रश्न एक नंबर का ऑब्जेक्टिव में ये बन जाएगा और अति लघुत्तरीय में ये बन जाएगा कि धातु रूप किसको कहते हैं, धातु किसे कहते हैं। आपको एक साधारण सी परिभाषा पूछेगा और आपको ये परिभाषा वहाँ पर लिखकर बतानी होगी।
और फिर उसके नीचे जैसे आपसे प्रश्न बना कि धातु किसे कहते हैं, तो आपने क्या किया, आपने ये परिभाषा क्रियाओं के मूल रूप को धातु कहते हैं और लिखिएगा उदाहरण। उदाहरण में तो मैंने एग्जाम्पल लिख दिया, आप उदाहरण लिख, एग्जाम्पल भी लिख देंगे, इतना समझ में सबको आता है। एग्जाम्पल में जैसे भू, सथा, ज्ञा, युज, गम, मन, दृश्य, ये सब क्या है, ये सब धातुएं हैं। तो आप इसमें से जो है दो उदाहरण कोई भी उठाकर लिख दीजिएगा, परिभाषा लिखिए, उसका उदाहरण दीजिए, आपका क्वेश्चन का आंसर पूरा हो गया। दो नंबर आपको आराम से मिल जाएंगे, कोई भी इसको काट नहीं सकता, क्योंकि जितना पूछा गया था हमने उतना लिखा, एग्जाम्पल के बारे में नहीं कहा गया था वो भी हमने लिखा, तो नंबर तो मिलना ही मिलना है ना। बस साफ साफ लिखना है और सही शब्दों में लिखना है, शुद्ध शब्द लिखना है, नहीं तो धातु को आप कुछ और लिख कर आइए, ठीक है। आगे चलें, चलिए देखते हैं क्या है। अब सीधे पॉइंट पे आएंगे, ठीक है, क्योंकि और सब्जेक्ट में बहुत कुछ रहता है, संस्कृत में मेन मेन चीज़ें हैं जो पढ़नी है। धातु के भेद, धातुओं के भेद, धातुओं के भेद क्या है। तो संस्कृत भाषा जब हम पढ़ रहे हैं तो संस्कृत भाषा में धातुओं को तीन भागों में बांटा गया, मेजर थ्री पार्ट्स में इसको डिवाइड किया गया है। अब आइए जानते हैं कि वो मेन मेन तीन पार्ट कौन से हैं जिनमें धातु को बांटा गया है। आपको प्रश्न बन जाएगा, ये ऑब्जेक्टिव में बनेगा कि धातुओं को कितने भेदों में बांटा गया है, तो आपको ये यहाँ पर दे देगा ऑप्शन में तीन, यहाँ पर चार, यहाँ पर पाँच, यहाँ पर छः। तब आपको ये टिक करना होगा कि ये तीन भागों में इसको बांटा गया है। पहला भाग क्या है, परस्मय पदे। देखिए पहला भाग परस्मय पदे, दूसरा भाग क्या है, आत्मने पदे, और तीसरा भाग क्या है, उभय पद। तीन है, परस्मय पदे, आत्मने पदे और उभय पद। तो कभी-कभी प्रश्न क्या बन जाएगा कि धातुओं का भाग इनमें से कौन सा नहीं है, तो आपको यहाँ पर कुछ और ऑप्शन एक दे देगा, एक कुछ अलग कर देगा, तो अलग वाला ही नहीं होगा। कौन सा है तो आपको चार ऑप्शन में से तीन ऑप्शन अलग देगा, एक सही ऑप्शन देगा, तो आपको टिक करना होगा। तो आपको ये नाम से भी प्रश्न बन जाएगा। आप समझ रहे हैं ना कि मैं आपको क्या समझा रही हूँ कि जिस भी, देखो फ्रेंड्स बहुत सिंपल सी बात है, मैंने आपको हमेशा इस चीज़ को जब भी पढ़ाया, एक ही, देखिए आपके पास दो कान है, अब आपको एक कान पकड़ना है, अब आप चाहिए एक साइड के कान को, मतलब आपको राइट साइड का कान पकड़ना है तो आप राइट साइड का डायरेक्ट या तो पकड़ लो और या तो लेफ्ट साइड वाले हाथ से घुमा के ऐसे वैसे करके पकड़ो, एक ही बात है, पकड़ोगे तो अपना ही कान। इसी तरीके से जैसे क्वेश्चंस होता है तो क्वेश्चंस को अराइज करने का अपना एक वे होता है, कुल मिलाकर रहेगा वही, ठीक है। आप चाहे ऐसे पकड़ो चाहे वैसे पकड़ो, पकड़ोगे अपना कान ही, तो क्वेश्चंस वही रहेगा। कभी-कभी क्या होता है कि उनकी संख्या पूछ लेता है कि कितने भागों में बटा है, तब आपको संख्या पे टिक करना होगा। कभी-कभी क्या करेगा बहुविकल्पी में कि नाम दे देगा, कहेगा इनमें से एक कौन सा है, तब वो टिक करना होगा।
और साथ ही साथ कभी-कभी उसमें से कह देगा कि इनमें से कौन एक नहीं है, तब वो आपको टिक करना होगा। तो इसी तरीके से आप सब बहुविकल्पी प्रश्न हमेशा बनते हैं। तो नाम भी याद करना है और संख्याएं भी याद करनी है। क्लियर? और ये नहीं कि सिर्फ संस्कृत में ही है, हर एक सब्जेक्ट में आएगा, हर एक सब्जेक्ट में आएगा। पांच आपको ऑब्जेक्टिव संस्कृत में मिलेंगे, पच्चीस नंबर का पेपर होगा। अगर प्रॉपर अच्छे से नहीं करेंगे तो बैक लग जाएगी, क्योंकि संस्कृत और मैथ बैक लगाता है पहले सेमेस्टर में। नेक्स्ट सेमेस्टर में जो है क्या कहते हैं संस्कृत, वो मैथ और इंग्लिश रहता है, बैक लगाता है, फिर आपको ये मिलता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसलिए अच्छे से पढ़िए, समझिए, कोई दिक्कत हो तो पूछिए, बार बार रिपीट कर लीजिए। अगर एक बार में वीडियोस नहीं समझ में आ रहा है तो दो बार देख लीजिए, तीन बार देख लीजिए, अपने आप आ जाएगा। क्लियर? आइए अब मैं आपको एक एक वो जो पद है वो बताऊंगी। पहले बात कर लेते हैं परस्मय पद होता क्या है। परस्मय पद, ठीक है, ऐसे वाक्य जो कृतवाच्य हो जिसमें कर्ता प्रधान हो, ऐसे वाक्य जिसमें कृतवाच्य हो वहाँ परस्मय पद धातु का प्रयोग होता है। जिन क्रियाओं का फल कर्ता को छोड़कर अन्य कर्म को मिलता है उन्हें हम परस्मय धातु कहते हैं। हिंदी में लिखा गया है कि एक ऐसी क्रियाएं जिनका फल कर्ता को छोड़कर अन्य जो अन्य कर्म है, कर्म पर पड़ता है, उसको हम कहते हैं परस्मय धातु। क्या कहते हैं? परस्मय पदे धातु। आपको इनकी परिभाषा नहीं आएगी, आपको बस जान लेना है कि तीन भाग होता है, क्या क्या है, बस इतना। परिभाषा नहीं पूछता, ठीक है, अभी तक फिलहाल नहीं पूछा, अब आपके आपके एग्जाम में पूछ ले वो अलग बात है। आगे आइए, देखिए यहाँ पर आत्मनेपदे, ये क्या है? जिन क्रियाओं का फल सीधा कर्ता को मिलता है, ऐसी क्रियाएं जिनका जो फल है वो कर्ता पर पड़ रहा है, उनको हम आत्मनेपदे कहते हैं। कर्मवाच्य और भाववाच्य में सभी धातुएं आत्मनेपदे होती हैं। जिसमें कर्म प्रधान होता है वो कर्मवाच्य होता है, जिसमें भाव प्रधान होता है वो भाववाच्य होता है। तो कर्मवाच्य और भाववाच्य की जो सभी धातुएं होती हैं वो आत्मनेपदी होती हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। आगे आइए, उभय पद में क्या है? जिन क्रियाओं के रूप में परस्मय पद और आत्मनेपद दोनों प्रकार से चलते हैं, ऐसी क्रियाएं जिनका प्रभाव कर्म पर भी पड़ता है, कर्ता पर भी पड़ता है और भाव पर भी पड़ता है, तो वो सब क्या होती है? वो उभय पद होती है। तो अभी तक तो नहीं पूछा है फ्रेंड्स, लेकिन आप छोटी सी परिभाषा है, इनको परिभाषाओं को ध्यान में रखिएगा और कुछ खास नहीं, उदाहरण नहीं है इनके, उदाहरण के कोई खास नहीं है तो बहुत, लेकिन बनते नहीं हैं, प्रश्न नहीं पूछे गए। इनके बाद से कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिन पर प्रश्न ज़्यादा बनता है। तो फिलहाल जो आया है वो मैं आपको बता रही हूँ, लेकिन हो सकता है कि आपको इस बार पूछ ले कि उभय पद की परिभाषा क्या होती है, आत्मनेपद से आप क्या समझते हैं, परस्मय पद क्या होता है, तो वो बताना होगा, तब आपको करना होगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। क्लियर है यहाँ तक, समझ में आया?
आइए फिर आगे चलते हैं इसी के साथ। यहाँ तक क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, होती है तो बताइएगा। जिन्होंने क्लास को नहीं लाइक किया फटाफट लाइक कर दें, ठीक है। लाइक में कंजूसी नहीं करना है, वही तो सपोर्ट है, वो नहीं करेंगे तो फिर कैसा सपोर्ट कर पाएंगे फ्रेंड्स आप मेरा, ठीक है। आगे आइए, अब देखते हैं धातु में पुरुष, जो पुरुष रूप रहते हैं, जिनको मिलाकर हर एक चीज़ें बनती हैं, उनके बारे में जानेंगे। ये होते क्या हैं आखिरकार। देखिए, नया टॉपिक, नए नए प्रश्न, जितना टॉपिक उतना प्रश्न। संस्कृत भाषा में पुरुष कितने होते हैं, एक साधारण सा प्रश्न जो आपसे अति लघुत्तरी में भी बन जाएगा और लघुत्तरी में भी बन जाएगा, बहुविकल्पी में भी बन जाएगा। ये निर्धारित नहीं है कि ये प्रश्न सिर्फ बहुविकल्पी में ही बनेगा, क्वेश्चन किसी भी रूप में पूछ सकता है, ठीक है। कह रहा है संस्कृत भाषा में कितने पुरुष होते हैं। I am asking to you कि कितने पुरुष होते हैं, तो आप मुझे कहेंगे मैम तीन होते हैं। फिर मैं आपसे कहूँगी क्या आप बता सकते हैं कि वो तीन कौन होते हैं, तब आप मुझसे कहेंगे मैम एक प्रथम पुरुष, सेकंड वन मध्यम पुरुष एंड थर्ड वन उत्तम पुरुष या अन्य पुरुष। Any problem? No. अब देखो क्वेश्चन क्या बनेगा, ये संख्या वाला पूछ लेगा तो तीन चार पाँच एक टिक करना होगा, इनमें से कौन सा एक नहीं है वो टिक करना होगा, कौन सा एक है या सभी है तो ये टिक करना होगा। तो कितने पुरुष होते हैं? तीन। फर्स्ट वन मध्यम पुरुष, second one sorry first one प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, अन्य पुरुष या उत्तम पुरुष। क्लियर? Any problem? आगे आइए। तो टॉपिक आया, टॉपिक पे प्रश्न आया, किस तरीके का आया वो मैंने आपको बताया और आप उसको समझ लिए, ये बहुत अच्छी बात है। आइए आगे चलते हैं। अब एक एक पुरुष को भी देखेंगे। इनकी परिभाषा आती है, इनकी परिभाषा आती है, ध्यान रखिएगा। प्रथम पुरुष क्या होता है, आप प्रथम पुरुष से क्या समझते हैं, प्रथम पुरुष की परिभाषा बताइए, प्रथम पुरुष के बारे में लिखिए, तो आपको ऐसे प्रश्न बन जाएंगे। एक छोटा सा टॉपिक है, उसको आपको बताना होगा डिफाइन करके। प्रथम पुरुष को अन्य पुरुष भी कहा जाता है। अरे, अरे अन्य पुरुष और प्रथम पुरुष दोनों एक ही है। मैं तो तुम एक सेकेंड, अच्छा हाँ फ्रेंड्स चलो कोई बात नहीं, क्लियर आ गया, क्योंकि मुझे अन्य भी याद था, वही मुझसे गलती हो रही थी कि मैंने उत्तम को अन्य बता दिया था। चलिए बढ़िया, यहीं पर क्लियर मिल गया, कोई बात नहीं, नहीं तो गलत हो जाता। चलिए देखिए क्या है कि प्रथम पुरुष को अन्य पुरुष भी कहते हैं। प्रथम पुरुष को हम अन्य पुरुष भी कहते हैं क्योंकि इसमें अस्मद और युष्मद शब्द के कर्ताओं को छोड़कर शेष जितने भी कर्ता हैं वे सभी प्रथम पुरुष में आते हैं। ये दो कर्ता हैं, ठीक है, अस्मद और उस्म, ये उस्मद, ये धातु रूप के अलग-अलग रूप हैं जिसमें सब कुछ आता है, आगे दिखाऊंगी। तो अस्मद और युष्मद शब्द के कर्ताओं को छोड़कर जितने भी कर्ता होते हैं वे सभी प्रथम पुरुष के अंतर्गत आते हैं। प्रथम पुरुष में कौन-कौन आता है ये बात बताई जा रही है। आगे आइए, मध्यम पुरुष क्या होता है? इसमें केवल युष्मद शब्द के कर्ता का प्रयोग होता है। अस्मद और युष्मद ये धातु के रूप में आते हैं जिनमें कभी-कभी प्रश्न बन जाता है। इस बात को आप क्या सोच रहे हैं, वो प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष और ये सब क्या एक वचन दो लोग हैं तो दो दो पुरुष की बात है तो जो है क्या कहते हैं उत्तम मध्यम पुरुष है जिसके जिससे बात हो रही है, जिसके तीसरे के बारे में बात हो रही है, वो नहीं है ये ये मत ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसलिए दोनों में अंतर है, ये थोड़ा सा बेसिक सा डिफरेंस है जो बच्चे गलत कर देते हैं। उत्तम पुरुष में क्या होता है, इसमें केवल अस्मद शब्द के कर्ता का प्रयोग होता है, मतलब कौन किसकी कैटेगरी के अंतर्गत आता है, किसका प्रयोग होता है, यही बात इसमें बताई जा रही है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। आपको धातु रूप से मतलब धातु की परिभाषा, धातु के प्रकार, धातु कितने प्रकार के होते हैं, धातु के रूप क्या है, ये पूछेगा। और नहीं तो फिर आपको जो है पूरा धातु का रूप दे देगा, वो आपको लिखना होगा, समझना होगा, याद करना होगा। लिखने का जैसे पट धातु का रूप, गम धातु का रूप, ठीक है, ऐसे रूप को याद करना पड़ेगा। आगे आइए चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं धातु रूप में वचन। धातु रूप में वचन कितने होते हैं, तो इनमें भी धातु रूप में तीन वचन होते हैं, एक वचन, बहुवचन और द्विवचन। आप क्योंकि आप जब एक वचन देखते हो, जैसे बालक का रूप लिखना है तो पूरा विभक्ति एक साइड लिखोगे, वचन एक साइड लिखोगे, लिखोगे कि नहीं लिखोगे, वही चीज़ है। तो धातु रूप में कितने वचन होते हैं, धातु रूप में तीन वचन होते हैं। तीन वचन कौन कौन से, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। एक वचन क्या होता है, वह वचन जिसमें एक होने का बोध हो, जो कोई सिंगल एक होने का बोध हो, एक की बात हो, एक वचन। जहाँ पर दो होने का बोध हो वहाँ पर द्विवचन, जहाँ पर दो से अधिक होने का बोध हो वो बहुवचन होता है। तो ये ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। और वैसे भी मैंने आपको संस्कृत में वचन पढ़ाया है पहले से, क्लियर है। आप हिंदी ग्रामर में भी पढ़े हैं फ्रेंड्स। आइए आगे चलते हैं। अब देखिए एक वचन के बारे में है जिसमें एक का बोध होता है उसे एक वचन, जैसे बालका पठति, तो एक बालक है, बालका पठति, ठीक है, लड़का पढ़ता है, एक बालक है। द्विवचन में जिसमें दो का बोध हो तो बालको पठता, ये क जो यहाँ पर लगा हुआ है इससे पता चल रहा है कि दो बालक की बात हो रही है, कोई दो लड़कों की बात हो रही है, बालको पठता। आगे आइए चलते हैं बहुवचन की तरफ देखते हैं जिसमें दो से अधिक की बात की जाती है, बालकाः पठन्ति। तो जब ये बड़े आ की मात्रा लगी हो, बिंदी लगी हो, बालकाः पठन्ति, तो मतलब दो से ज़्यादा लड़के हैं जहाँ पर वो पढ़ रहे हैं, उनकी बात यहाँ पर हो रही है। तो बालका बाल बालक पठन्ति, क्या देखिए क्या था, बालकाः पठति एक वचन, बालको पठता, बालको पठता तो दो वचन, और बालकाः पठन्ति तो तीन वचन। तो एक वचन, दो वचन, तीन वचन, ऐसे आपको मतलब कई सारे वचन ध्यान में रखने होंगे। आगे चलें, कर लेंगे। एक वचन दो वचन की परिभाषा भी कभी-कभी आती है, अगर नहीं आती है तो उदाहरण ज़रूर आता है, उनको चेंज करने के लिए पूछता है आपको तो उसको बताना होगा।
हर समय परिभाषा नहीं पूछी जाएगी, इस बात को ध्यान, एग्जाम्पल ज़्यादा पूछे जाते हैं संस्कृत में, ठीक है। और पीएनपी वाले भी ऐसा प्रश्न बनाने की कोशिश करते हैं कि बच्चे फंसें, उनकी भी बैक लगे, उसी में उलझे रहें, बहुत कुछ हो सकता है क्योंकि एग्जामिनर है, मूड है, मूड के हिसाब से पेपर है, बहुत सारी चीज़ें, क्योंकि आपके सिलेबस में आप डिक्लाइन भी तो नहीं कर पाएंगे कि कैसे बन गया है, तो ध्यान रखिएगा, ठीक है। क्योंकि बहुत सारी चीज़ें कभी कभी आउट ऑफ सिलेबस आती हैं डीएलएड में। थर्ड सेमेस्टर का सेकंड में आ जाएगा, सेकंड का फर्स्ट में आ जाएगा, फर्स्ट का सेकंड में आ जाएगा, ऐसा देखने को मिलता है कि दो तीन नंबर के क्वेश्चन इधर उधर हो ही जाते हैं। क्लियर? आइए आगे चलते हैं, चलिए देखते हैं क्या है। अब आइए आज बात करते हैं लकार के बारे में कि संस्कृत में जो लकार होते हैं वो क्या है। मैंने आज आपको धातु रूप में ही सब कुछ है, इसी धातु रूप में धातु की परिभाषा, वचन सब कुछ बताया जो बेसिक बेसिक था। अब आओ लकार की बात करते हैं कि लकार क्या है, ठीक है। चलिए, संस्कृत में दस लकार होते हैं। ये भी प्रश्न बनता है कितने लकार होते हैं, तो संस्कृत में लकारों की संख्या दस होती है, जो कि आपको नाम भी याद रखना है और आपको इनकी संख्या भी याद रखनी है। तो दस लकार है, लेकिन सारे तो इम्पोर्टेंट भी नहीं है और सारे आते भी नहीं है, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि संस्कृत में दस लकार होते हैं। आपने हो सकता है दो ही तीन पढ़ा होगा या पाँच पढ़े होंगे, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा कितने हैं, दस हैं। इनकी संख्या याद रखना। आइए मैं बताती हूँ कि वो दस आखिर है कौन कौन से। पहला है लट लकार। प्रेजेंट टेंस जो होता है उसको हम कहते हैं लव, जब वर्तमान की बात होती है तो वो लट लकार में आता है। आपको दे देगा कि क्री धातु का लट लकार लिखिए, क्री धातु का लट लकार, तब आपको क्री धातु का वर्तमान काल का तीनों रूप लिखना होगा। आपको दे देगा लिट लकार का गम धातु लिखिए, तो आपको गम धातु जो है लिट लकार का तीनों रूप लिखना होगा। इस तरीके से आपको दो नंबर के प्रश्न आसानी से पूछ लेगा। तो पहला यहाँ पर क्या है, लिट लगा, लट लकार, जिसको प्रेजेंट टेंस। दूसरा लोट लकार, इंपरेटिव मोड, इंग्लिश नहीं देखना, हिंदी जानो बस। लंग लकार पास्ट टेंस, जब भूतकाल की बात होगी तो लंग लकार है, ठीक है। विधिलिंग लकार मतलब चाहिए के लिए कोई चीज़ होती है तो वो विधिलिंग में आता है। लुट लकार या लुट लकार यहाँ पर है, अरे भाई लिट लकार मतलब, तो ये है फ्यूचर टेंस में, ठीक है। आगे आइए चलते हैं नेक्स्ट। ये देखिए लोट लुट लिट लकार, लोट लकार, लंग लकार, अर्शली लिंग लकार, लिट लकार, ठीक है। और दसवां क्या है, लुंड लकार। तो यहाँ पर क्या होता है फ्रेंड्स, ये जो यहाँ पर ये ऐसे बन गया है ना, ये जब कुछ कुछ हिंदी के फॉन्ट नहीं मिलते इसलिए संस्कृत कुछ चीज़ें नहीं लिख पाते हैं, ठीक है। आपके बुक में आपके पास दिया होगा, नहीं तो इसकी एक इमेज है, टेलीग्राम पर भेज देंगे, बेस्ट ग्रुप में भी भेज देंगे या वहाँ पर भी, तो देख लेना। क्योंकि जब हम ये चीज़ कुछ कुछ लिखते हैं तो कुछ फॉन्ट ऐसे नहीं अवेलेबल हैं जिसकी वजह से ये पूरा बखूबी नहीं लिखा जाता है। तो आपको ध्यान रखना है, लिट लकार, लंग लकार, लोट लकार, लिट लकार, अर्धे ये आपको क्या कहते हैं विधिलिंग लकार। आपको जो जो मेनली आएगा पूछने को या जिससे ज़्यादा प्रश्न बनता है वो है ये लट लकार, लोट लकार, लंग लकार, विधिलिंग लकार, लुट लकार, लिट लकार। तो आपको ये तीन चार लकार ऐसे हैं जो काफ़ी ज़्यादा बार पूछे जाते हैं और आएंगे, तब आपको ये चीज़ बतानी होगी, ठीक है। क्लियर?
दस नाम ज़रूर याद रखिएगा, ये प्रश्न बनेगा, आता है, बहुत बार गया है। अब आइए मैं आपको आज एक उदाहरण दिखाती हूँ। देखिए, लट लकार वर्तमान काल, पुरुष एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, ठीक है, ऐसे पूरी चीज़ें यहाँ पर ध्यान रख सकते हैं। लट लकार यानी कि वर्तमान काल में पूछा जा रहा है या वर्तमान काल की बात बतानी है। अब कैसे देखिए, यहाँ पर एक रूप है, ठीक है, मैंने यहाँ पर रूप लिया हुआ है, आपको बताना होगा, देखते चलिए कि कैसे कैसे है। तो पहला जो यहाँ पर रूप है वो है लट लकार का, यानी कि तिस के रूप को, यहाँ पर तिस के रूप को हम लट लकार में लिख रहे हैं। इस तरह के आपको पट के पट धातु का रूप, गम धातु का रूप, बहुत सारे रूप हैं, बताऊंगी। आज तो सिर्फ एक छोटा सा एग्जाम्पल दे रही हूँ। देखिए, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष, वर्तमान काल यानी कि लट लकार की बात हो रही तो ती तस, ती तस अंति, सी थस था, मी वस मस, ये तिस धातु का है, ध्यान रखना। ये तिस धातु का प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष, तीनों पुरुष की बात हो गई और ये एक वचन, दो वचन, तीन वचन की बात हो गई, ठीक है। आगे आइए, नेक्स्ट यहाँ पर लिट लकार यानी कि भविष्यत काल। अब भविष्यत काल में कैसे लिखा जाएगा इसको, तो देखिए, सयति, सयतम, सयंती, मध्यम पुरुष सयशी, सयथस, शयथ, उत्तम पुरुष सयामी, सयावा, सयामा, होता है ना। आगे चलिए, पठ का भी दिखाऊंगी तो ज़्यादा आएगा आपको। फिर अब बात आ जाती है तीसरा यानी कि लंग लकार। लंग लकार यानी कि भूतकाल में, भूतकाल में क्या होगा तीनों पुरुष में, तो तत् यहाँ पे ता, ताम, अन, मध्यम पुरुष में सा, तम, ता, उत्तम पुरुष में अम, वा, मा। क्लियर। आगे आइए, लोट लकार यानी कि आज्ञा वाले, इसमें आपको क्या करना है, ये कैसे लिखेंगे देखिए, तीनों पुरुष है यहाँ पर, प्रथम पुरुष में तू, ताम, अंतु, ठीक है, तू, ताम, अंतु, मध्यम पुरुष में ही, तम, ता, उत्तम पुरुष में आन, आओ, आम। आगे चलिए नेक्स्ट देखते हैं, पांचवा है विधिलिंग लकार यानी कि चाहिए के अर्थ में, इसका अर्थ पूछ लेता है, विधिलिंग लकार का अर्थ क्या है, ये आपको बहुविकल्पी का उत्तर पूछ लेगा तो आपको बताना होगा कि विधिलिंग लकार का मतलब चाहिए के अर्थ में, ठीक है। इसका तीनों पुरुष क्या बनेगा, तो प्रथम पुरुष का आत, आताम, आयुष, आत सॉरी यात, यताम, युष, मध्यम पुरुष में यास, यतम, यात, उत्तम पुरुष में याम, याओ, याम, ठीक है, ध्यान रखिएगा। पहली बार में दिक्कत होती है, काफ़ी देर बाद फर्स्ट सेमेस्टर को पढ़ाया था 2021 वालों को, फिर आपको पढ़ा रही हूँ, ठीक है। सिक्स देखिए, लंग लकार, इसमें क्या है, लुंग लकार, इसमें क्या क्या चीज़ें आ जाएंगी सामान्य भूतकाल में, तो देखिए इनके तीनों पुरुष में क्या बनेगा, प्रथम पुरुष में दा, ताम, अन, प्रथम मध्यम पुरुष में सा, तम, ता, उत्तम पुरुष में अम व म। तो आपको ध्यान रखना होगा फ्रेंड्स, ऐसे ये एक रूप है जो मैं आपको बता रही हूँ। इस तरह से पट धातु का रूप, गम धातु का रूप, क्री धातु का रूप, अस धातु का रूप, ऐसे बहुत सारे धातुओं के रूप हैं जो आपको बताने होंगे और पूछे जाते हैं। प्रश्न इससे बनता है तब आपको करना होगा, कोई ऑप्शन नहीं होगा। तो इसकी प्रैक्टिस आप जब कई सारे रूपों को लिखेंगे तो देखेंगे तो मिलेगा आपको, ठीक है। आगे आइए, नेक्स्ट यहाँ पे सातवां है लिट लकार। ये इसके बारे में क्या है देखते हैं तीनों पुरुष। प्रथम पुरुष में आ अतुष उष, आ अतुष उष। मध्यम मध्यम पुरुष में था अथुष आ, उत्तम पुरुष में आ व म। ये तो एक मैंने एग्जाम्पल सिर्फ लिया है, इस तरीके से कई सारे हैं। लुट लकार में क्या आ जाएगा, इनके तीनों पुरुष देखिए, ता तारो तरश, तशी तथस्थ तस्थ, तस्मि तस्वस तस्मश। आगे आइए, अर्धलिंग में क्या हो जाता है, यात यस्ताम यासुष, यास यस्ताम यशत, यशम यशो यशम। आगे आइए, लास्ट है लिंग लकार, इसका क्या होता है, तो शयत शयताम शयन, शयस शयतम शयत, शयम शयाव शयाम। क्लियर फ्रेंड्स? तो ये दसों मैंने आपको बताया, जो ऊपर दस रूप बताए उनके दस के रूपों को मैंने तीनों रूपों में आपको बताया, तीनों वचनों में बताया। ये तो एक उदाहरण लिया है, इसके इसमें ये वाला नहीं आएगा, ये तो मैंने समझाने के लिए सिर्फ लिया है कि ऐसे ऐसे है। आपको सिर्फ पाँच ही लिखने को आएगा, और जैसे आप लिखते हैं तो इतना बड़ा एग्जाम्पल थोड़ी आप लिखेंगे, जिसका पूछेगा वही लिखना है या आपको एक को बताना होगा। क्लियर है फ्रेंड्स? तो समझ में आया आज हमने क्या पढ़ा, पहले एक बार देख लेते हैं। हमने आज धातु रूप के बारे में जाना, धातु रूप क्या है, ठीक है। फिर मैंने आपको इसके उदाहरण बताए। ये देखिए, ऐसे आपको भू धातु इसका लिखने को, इसका भी दस बनेगा, जैसे दस दिखाया ना अभी, इसका भी दस बनेगा, ये इसका दस बनेगा, ध्यान रखिएगा। ऐसे क्री धातु है, ऐसे पठ धातु है, ठीक है, ऐसे बहुत सारे धातुएं हैं। ये वाला धातु अस धातु भी है, ठीक है, संति धातु भी है, बहुत सारे धातु रूप है, आपको दिखा दूंगी बहुत सारा, और बहुत सारा करवाऊंगी भी, तभी आपको आएगा। तो उन सारे धातु के रूप के बारे में जैसे पूरे बताया, वो धातु के भेद आपको न याद रखना है, नाम, पुरुष कितने हैं नाम याद रखना है, उसके बाद वचन कितने हैं ये भी याद रखना है, इनके नाम। फिर मैंने लकार के जो दस प्रकार बताए हैं, इनमें से पाँच ही आपको एग्जाम में आता है, दस आपको याद रखना है, पाँच ही यूज़फुल होता है। और आपको ये पूरा लिखने को नहीं, जैसे ये उदाहरण बताया ना, ऐसे पूरा कहीं लिखना नहीं है, ये तो मैंने सिर्फ समझने के लिए बताया क्योंकि मुझे पता है कि अभी आपको नहीं समझ में आएगा। आप ये वीडियो दो से तीन बार फिर देखिएगा, सबको समझ में आएगा। ये सिर्फ मैंने उदाहरण लिया है कि ये दस दस ये जो लकार के प्रकार मैंने बताए, अगर किसी का पूछता है तो ऐसे ही आपको सेम आपको बताना होगा, ठीक है। बस वहाँ पर धातु रूप जो रहेगा वो अलग रहेगा। क्लियर? तो ये रही बात। अभी और भी एग्जाम्पल जब करवाऊंगी ना तो अब और समझ में आएगा। चलिए फ्रेंड्स, जिन्होंने क्लास को नहीं लाइक किया फटाफट लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो जिन्होंने नहीं किया। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए take care and thanks for watching to everyone, bye.